नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Ankit Verma ALL HP Notification में। तो दोस्तों देख सकते हैं ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल में बैंक का कर्मचारी जो है सस्पेंड किया गया है। तो क्यों जो है ये अधिकारी सस्पेंड किया गया है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं कि केसीसी बैंक का एजीएम निलंबित। तो Himachal Pradesh में जो है केसीसी बैंक का जो है एजीएम निलंबित किया गया है। धर्मशाला से न्यूज़ है कि केसीसीबी ने जो है मुख्यालय में बैंक के एक एजीएम को निलंबित कर दिया है। कार्रवाई की गाज एजीएम पर एनपीए मैनेजमेंट पॉलिसी की जांच को प्रभावित करने व बैंक की जानकारी को साझा करने पर गिरी है। कुछ दिन पहले ही उक्त अधिकारी का जो है मुख्यालय से अन्य स्थान पर स्थानांतरित कर दिया गया था। इस मामले में जो है मुख्यालय की ओर से इकतीस मार्च को उक्त अधिकारी को बैंक प्रबंधन ने कारण बताओ नोटिस जारी किया था, जिसमें दो दिन के भीतर अपना जवाब देने के आदेश दिए गए थे। इस मामले में मुख्यालय की ओर से जो है कार्रवाई करते हुए संबंधित अधिकारी को निलंबित कर दिया गया है। निलंबित अधिकारी को बिना बताए जिस स्थान पर स्थानांतरित किया गया उसे न छोड़ने के भी आदेश दिए गए हैं। गौरतलब है कि कुछ दिन पहले उक्त अधिकारी ने बैंक अधिकारियों द्वारा दिए गए ऋण पर भी आपत्ति जताई थी। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं धर्मशाला में जो है <clears throat> KCC बैंक का एजीएम को जो है वो निलंबित सस्पेंड किया गया है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक Himachal Pradesh की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।